काराकाट की जनता ने मन बना लिया है, नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है। बाद में जाकर के कुछ तो बहाना बनाएंगे कि क्यों हम हार गए, से ही उनकी हार सब जगह होगी चार जून को, तो वही कहेंगे कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी, ईवीएम मशीन में कि संविधान बदल जाएगा। बिल्कुल बकवास है, गलत है, फालतू की बातें हैं। फिर दुनिया की कोई ताकत हिंदुस्तान के संविधान को नहीं बदल सकती है। अब
नमस्कार, मैं लव कुमार और आप देख रहे हैं the public reporter. Lok Sabha चुनाव 2024 का आगाज हो चुका है और सभी पार्टियां पूरे दमखम से चुनावी मैदान में उतर चुकी हैं। मैं आपको बता दूं कि पहला चरण का मतदान भी शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गया है। बिहार में अभी काराकाट लोकसभा सीट लगातार चर्चे में है और आज हमारे साथ चर्चा करने के लिए काराकाट लोकसभा क्षेत्र के लोकप्रिय नेता और एनडीए प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा हैं। सबसे पहले आपको तमाम अटकलों के बीच एक बार फिर एनडीए से काराकाट लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बनाया गया, क्या कहिएगा इस पर?
देखिए, तो हमारा गठबंधन है, एनडीए में हमारी पार्टी शामिल है और जब हमारी पार्टी एनडीए में शामिल हुई उसी समय से बिना कहे यह बात तय हो गई, जो स्वाभाविक रूप से होता ही होना ही था ऐसा कि जहाँ से खुद हमको लड़ना है वहाँ गठबंधन में वह सीट हमारी पार्टी को मिलेगी, तो पहले ही से तय था। अलग बात है कि समय पर उसकी घोषणा होती है और लोग बीच में जानकारी नहीं रहती है, इस कारण से अटकलबाजी करते रहते हैं, लेकिन प्रारंभिक दिन से जिस समय पार्टी हमारी शामिल हुई एनडीए में उस दिन से तय था।
अच्छा, एक बात बताइए, अभी पहला चरण का मतदान शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गया, लेकिन विपक्ष अभी से ही ईवीएम का रोना रो रहा है, चुनाव के नतीजे भी नहीं आए हैं, तो क्या लगता है आपको विपक्ष डर चुका है अभी से ही कि कोई उनके पास मुद्दा नहीं बचा है?
देखिए, विपक्ष के लोगों को मालूम है, भले प्रचार कर रहे हैं, औपचारिकता तो अब पॉलिटिकल पार्टी है तो लोग करेंगे ही, लेकिन मालूम है उनको कि रिजल्ट क्या होना है। अब रिजल्ट जब पहले से मालूम है तो आखिर बाद में जाकर के कुछ तो बहाना बनाएंगे कि क्यों हम हार गए, तो पहले ही से उसकी भूमिका तैयार कर रहे हैं। ईवीएम ईवीएम मशीन कह के जैसे ही उनकी हार सब जगह होगी चार जून को, तो वही कहेंगे कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी, ईवीएम मशीन में गड़बड़ी, इसलिए ऐसी बात पहले से बोल रहे हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, बिहार का चुनाव इस बार काफी टफ माना जा रहा है, खासकर काराकाट लोकसभा सीट को लेकर, तो क्या लगता है आपको काराकाट लोकसभा क्षेत्र में विपक्षी आपको कितना टक्कर दे पाएंगे?
देखिए, टफ है जो लोग भी कह रहे हैं काराकाट में, काराकाट की जनता को समझ नहीं रहे हैं ठीक से, इसलिए ऐसा बोल रहे हैं। जो जो लोग काराकाट की जनता को समझते हैं वो लोग इस तरह की बात नहीं कर सकते हैं। काराकाट की जनता ने मन बना लिया है, नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है।
सभी लोगों ने मन बना लिया है। वैसी स्थिति में फिर कहाँ कोई दिक्कत है, कोई कुछ भी टफ नहीं है।
अच्छा, एक बात बताइए, एनडीए के घटक दल के तमाम नेता और मोदी जी लगातार अब की बार 400 पार का नारा दे रहे हैं और विपक्ष का कहना है कि अगर 400 पार होगा, चाहे एनडीए सत्ता में आएगी तो संविधान को खतरा हो सकता है, क्या कहिएगा इस पर आप?
देखिए, हिंदुस्तान का संविधान सब लोगों को मालूम है, डॉक्टर अंबेडकर का बनाया हुआ संविधान है और उन्होंने संविधान में जो प्रावधान किए हैं उसके आधार पे दुनिया की कोई ताकत हिंदुस्तान के संविधान को नहीं बदल सकती है। लेकिन अब विपक्ष के लोगों का है कि कुछ कह के जनता को भरमाया जाए, बरगलाया जाए, इस कोशिश में लगे हुए हैं। लेकिन संविधान बदलने का कहीं से कोई मामला ही नहीं और संभव ही नहीं, असंभव चीज़ है। तो ऐसी परिस्थिति में यह कहना कि संविधान बदल जाएगा बिल्कुल बकवास है, गलत है, फालतू की बातें हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, काराकाट लोकसभा सीट में अगर आपको इस बार काराकाट की जनता विजय श्री का आशीर्वाद देती है, विजयी बनाती है, तो जीत के बाद आपकी पहली प्राथमिकता क्या होगी?
जो जो जनता का हुक्म होगा उसको हम करेंगे। विकास से संबंधित ऐसे कई मामले जो पहले ही से सामने हैं, जैसे डालमिया नगर में इंडस्ट्रीज का मामला है, कई जगह सिंचाई का मामला है, नहर है लेकिन वहाँ तक पानी नहीं पहुँचता है, कई जगह और भी सिंचाई से रिलेटेड मामला है। फिर धान का उत्पादन सबसे ज़्यादा इस इलाके में होता है, तो उसके आधार पे कोई इंडस्ट्रीज लगे ताकि धान अधिक दाम में लोग बेच पाएँ और फिर उससे रोजगार भी सृजन हो, ताकि नौजवान लोगों को, जो काम करने वाले लोग हैं, उनको रोजगार भी मिल पाए। फिर आप उस तरफ चले जाइएगा, जो इधर एनटीपीसी की यूनिट है औरंगाबाद के इलाके में, तो वहाँ जो लगा हुआ है यूनिट जो लगी हुई है एनटीपीसी की, उससे जो सुविधा मिलनी चाहिए लोगों को, सुविधा नहीं मिल रही है। उसका नुकसान जो हो सकता था, नुकसान लोगों का हो रहा है, जैसे पॉल्यूशन हो रहा है, पीने के पानी का ग्राउंड वाटर लेवल नीचे जा रहा है, तो यह सब नुकसान उस यूनिट के कारण है। तो नुकसान लोग उठा रहे हैं, लेकिन लाभ होना चाहिए था। 10 किलोमीटर के रेडियस में बिजली, सड़क, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण उनको करना था। जो विस्थापित हो गए उनकी भी समस्या का अभी तक समाधान नहीं हुआ है। तो इन तमाम चीज़ों को हम प्राथमिकता के आधार पर रखेंगे और फिर बाकी जो जनता कहेगी करेंगे।
अच्छा, काराकाट लोकसभा क्षेत्र किसान बहुल्य इलाका है, तो किसानों के लिए कुछ विशेष योजना बताएं।
हमने कहा ना, किसानों के लिए है यहाँ जो आ, जिन चीज़ों का लोग उत्पादन करते हैं उसका मार्केटिंग, और मार्केटिंग के लिए छोटा छोटा इंडस्ट्रीज लगेगा जो कृषि उत्पादन पर आधारित होगा, उससे किसानों को भी उनकी फसल का ज़्यादा दाम मिल पाएगा और फिर उससे रोजगार भी निकलेगा। तो जो बेरोजगार लोग हैं उनकी समस्या का समाधान भी होगा और किसानों की समस्या का भी समाधान होगा।
अच्छा, एनडीए बिहार से इस बार 40 में से कितने सीट जीतने जा रही है?
अब चार तारीख को रिजल्ट देखिएगा, चालीस में चालीस सीट हम लोग जीतेंगे, इसमें कहीं कुछ नहीं है।
विपक्ष की ओर से जो भी, अब आपने देखा कल कल ही की घटना है संभवतः कि विपक्ष के नेता ने साफ साफ एक जगह भाषण के दौरान कहा कि आप मेरे उम्मीदवार को नहीं वोट देना चाहते हैं तो आप एनडीए गठबंधन को दे दीजिए। अब जब प्रतिपक्ष के नेता ही इस तरह का प्रचार कर रहे हैं, बिल्कुल ऑफिशियल है, भाषण है उनका, सीधे उन्होंने कहा कि हमारे उम्मीदवार को वोट दीजिए और नहीं दे सकते हैं तो एनडीए के उम्मीदवार को दे दीजिए। अब इसका मतलब आप समझ सकते हैं, चालीस में चालीस जीतेंगे।
अच्छा, मेरा अंतिम सवाल आपसे है, हम लगातार काराकाट लोकसभा क्षेत्र में पब्लिक डिबेट करते हैं और जनता का मांग था कि हमारे नेता उपेंद्र कुशवाहा को एक बार चैनल पर लाया जाए, तो जो काराकाट की जनता हमारे चैनल के माध्यम से उन्हें सुन रहे हैं, उन्हें क्या संदेश देना चाहिएगा?
उन्हें संदेश देना चाहेंगे कि सब लोग मिलकर पूरी एकजुटता के साथ नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने के लिए और इस अपने इलाका के विकास के लिए एनडीए के पक्ष में सब लोग मतदान करें और अभी से सभी लोग एक एक मतदाता के बीच जाएं, क्योंकि प्रथम चरण में जहां वोट हुआ है गर्मी का असर उस पर पड़ा है, मतदान कम हुआ है, प्रतिशत में कम हुआ है। यहाँ प्रतिशत में कम नहीं हो तो सब लोग मिलकर के एकजुटता के साथ तमाम जाति धर्म के लोगों से आग्रह है, अपील है कि सब लोग एनडीए के पक्ष में मतदान करें।
तो अभी आप सुन रहे थे एनडीए के लोकप्रिय और काराकाट लोकसभा क्षेत्र के लोकप्रिय नेता उपेंद्र कुशवाहा को। इनका साफ तौर पे कहना है कि सातवां चरण में यहाँ पर मतदान है और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप वोटिंग करें। फिलहाल आप देखते रहें the public reporter.